Hello dear students, welcome in my YouTube channel. आप सभी का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम पढ़ेंगे mechanics of solids का चैप्टर नंबर फर्स्ट, जिसमें आज का हमारा टॉपिक होने वाला है introduction to mos and mechanical properties of material. तो आज हम पढ़ेंगे mechanics of solids का बिल्कुल बेसिक लेवल से इंट्रो इंट्रोडक्शन की आखिर mechanics of solids क्या होता है, इसमें हम किस चीज़ के बारे में स्टडी करते हैं। देन उसके बाद mechanical properties of material पढ़ेंगे कि मटेरियल में कौन-कौन से यांत्रिक गुण होते हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं, एंड तक वॉच ज़रूर करिएगा। बहुत ही बेहतरीन तरीके से और काफ़ी इजी लैंग्वेज में सारी चीज़ें आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल कराई गई हैं। तो आइए सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन पढ़ते हैं कि आखिर mechanics of solids क्या होती है। देखिए, mechanics of solids को पढ़ने से पहले आपको मैकेनिक्स का ज्ञान होना आवश्यक है कि आखिर हम मैकेनिक्स में किन चीज़ों के बारे में अध्ययन करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं मैकेनिक्स आखिर क्या होती है। देखिए, जब हम बात करते हैं मैकेनिक्स की, तो मैकेनिक्स के अंतर्गत किसी वस्तु पर लगने वाले बलों तथा उनके व्यवहार का अध्ययन और उनके प्रभावों के बारे में स्टडी किया जाता है। इसका क्या मतलब है? इसका सिंपल सा ये मतलब होता है कि मैकेनिक्स के अंतर्गत मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है, अब इस ऑब्जेक्ट पर कौन-कौन से बल लगेंगे और उन बलों के लगने से उस वस्तु पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, उसका व्यवहार कैसा होने वाला है, इन सभी चीज़ों का जो अध्ययन है वो मैकेनिक्स के अंतर्गत किया जाता है। अब मैकेनिक्स से समझ गए हों तो हम चलते हैं mos के बारे में। देखिए, mechanics of solids ये है, तो इसमें मैकेनिक्स भी है, एक शब्द आपका आ जाता है सॉलिड। सॉलिड का मतलब होता है ठोस। अब मैकेनिक्स में क्या होता है कि कोई चीज़ चाहे खोखली हो या चाहे ठोस हो, उसके बारे में अध्ययन किया जाता है। और यहाँ पर mos में क्या है कि हम जो सॉलिड वस्तुएं हैं उस पे लगने वाले बलों का हम यहाँ पर स्टडी करते हैं। तो सिंपल सी इसकी भी डेफिनेशन हो जाती है mos की कि mechanics of solids के अंतर्गत किसी ठोस वस्तु पर लगने वाले बलों तथा उनके व्यवहारों और उनके प्रभावों का जो अध्ययन है वो आपका mechanics of solids के अंतर्गत किया जाता है। सेम फिगर इसके लिए भी मैं ड्रा करूंगा कि मान लीजिए ये कोई आपकी एक सॉलिड ऑब्जेक्ट है, इस ठोस व-, वस्तु पर कौन-कौन से बल लगेंगे, किस प्रकार बल लगेंगे और बल लगने पर इसका यानी कि बलों का प्रभाव क्या होने वाला है और बल लगने के कारण वस्तु का किस प्रकार व्यवहार होने वाला है, उन सभी चीज़ों का अध्ययन जो है वो आपका mechanics of solids के अंतर्गत किया जाता है। तो वही चीज़ आपके लिए यहाँ पर मैंने लिख भी रखी है कि यदि वस्तु ठोस पदार्थ के रूप में हो तो इस वस्तु पर लगने वाले बलों और उनके व्यवहार तथा उनके जो प्रभाव का अध्ययन है वो mechanics of solids में किया जाता है। अब ये ठोस पदार्थ आपका कोई ऑब्जेक्ट हो सकता है या आपका कोई तार हो सकता है, छड़ हो सकती है, बोल्ट हो सकती है, शाफ्ट हो सकता है, पहिया हो सकता है, कॉलम हो सकता है। तो ये सभी कोई भी आपकी ठोस वस्तु हो सकती है। कंडीशन एक ही है कि वस्तु आपकी ठोस होनी चाहिए। तो ये आपका था बेसिक इसका इंट्रोडक्शन। उम्मीद करता हूँ आपको इसका इंट्रोडक्शन बहुत ही आसानी से यहाँ पर समझ में आया होगा। अब आपको हम बताते हैं mechanical properties of materials के बारे में कि किसी मटेरियल्स में कौन-कौन सी प्रॉपर्टी होती है। तो सबसे पहले mechanical properties में बात आती है strength की, यानी कि सामर्थ्य क्या होता है। तो आइए आपको बताते हैं सामर्थ्य क्या होता है। देखिए, बिना असफल हुए यानी कि बिना टूटे किसी पदार्थ के प्रतिबल सहने के गुण को उस पदार्थ का सामर्थ्य कहते हैं। यानी कि किसी ऑब्जेक्ट पर हम बल लगाएं और वो वस्तु न टूटे, वो जो है उस वस्तु की सामर्थ्य कहलाती है। इसीलिए इसको हम इंग्लिश में strength भी कहते हैं। सिंपल सा यहाँ पर एक फिगर है कि आपके लिए ये वस्तु आपने आपके सामने, अब आप क्या कर रहे हैं, इस वस्तु पर आप बल लगा रहे हैं, तो बल लगाने पर ये वस्तु नहीं टूट रही है, तो ये क्या है, इसकी सामर्थ्य कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपका पॉइंट आता है Elasticity. अब Elasticity क्या होती है आप ये आपको बताते हैं। देखिए, Elasticity की बात करें तो यह पदार्थ का वह गुण होता है जिसके कारण प्रत्येक पिंड बल लगाने पर अपने आकार में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है, परंतु जैसे ही लगने वाले बल को हटा लिया जाता है पिंड अपने पहले आकार में आ जाती है। देखिए, Elasticity का एक बेहतरीन एग्जाम्पल है आपकी स्प्रिंग। स्प्रिंग में क्या होता है कि हम उस पर बल लगाते हैं तो वो आगे की ओर बढ़ जाती है, लेकिन जैसे ही हम बल हटा लेते हैं पुनः जो आपकी स्प्रिंग है वो आपकी क्या होती है, अपनी अवस्था में लौट आती है। तो ये क्या होता है, Elasticity. अब आपको समझाते हैं। देखिए, Elasticity किसी पदार्थ का वह गुण होता है जिसके कारण यदि हम उस वस्तु पर फोर्स लगाएं तो वो हमारे द्वारा लगाए गए फोर्स का विरोध करे और जैसे ही हम उस फोर्स को हटा लें वो वस्तु हमारी पहली प्रारंभिक अवस्था में लौट जाए, वही आपकी Elasticity कहलाती है। जैसे मैंने आपको अभी स्प्रिंग का एक एग्जांपल बताया कि ये आपकी स्प्रिंग थी और इसको आपने बल लगाकर खींचा और इसको यहाँ पर बनाते हैं। ये आपकी यहाँ पर छोटी सी आपकी स्प्रिंग थी, आपने बल लगाकर खींचा, इतनी बड़ी हो गई। तो ये क्या कर रही है कि अपने आकार में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती, जैसे ही हम बल घटा मतलब हटा लेती हैं वस्तु अपने पुनः उसी अवस्था में जैसे पहले थी वापस आ जाती है। तो ये आपकी Elasticity कहलाती है। अब नेक्स्ट टॉपिक आता, आता है आपका plasticity, यानी कि इसको हम हिंदी में प्लास्टिकता के नाम से जानते हैं। तो ये क्या है, आइए आपको बताते हैं। Plasticity किसी पदार्थ का वह गुण होता है जिसमें किसी बॉडी पर बल लगाने पर उस वस्तु के आकार में स्थायी परिवर्तन आ जाता है। अर्थात जब हम बल हटा भी लेते हैं तो वस्तु अपनी प्रारंभिक अवस्था में पूरी तरह वापस नहीं लौट पाती है, तो वो आपकी होती है plasticity. Plasticity को आप सिंपल से समझिए, जो आपका Elasticity होता है सेम अपोजिट होता है। Elasticity में हम बल लगाते हैं, वस्तु अपने आकार में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है, जैसे हम, हम बल हटा लेते हैं वस्तु अपने आकार में पुनः आ जाती है। लेकिन plasticity क्या है, Elasticity का जस्ट अपोजिट होता है। जब हम इसमें इलास्ट यानी कि plasticity में जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो वस्तु के आकार में परिवर्तन आ जाता है, वो अपने प्रारंभिक अवस्था में पूरी तरह से वापस नहीं हो पाती है, तो वो ये गुण आपका plasticity कहलाता है। नेक्स्ट आपका आता है आघातवर्तनीयता, या इसी को हम हिंदी में कुटयता कहते हैं, इसी को हम इंग्लिश में मेलियाबिलिटी के नाम से जानते हैं। तो क्या है, आइए आपको बताते हैं। देखिए, बात करें आपकी मेलियाबिलिटी की, तो यह इस गुण के कारण पदार्थ को पीटकर बिना चटके पतली चादर के रूप में बदला जाता है। यानी कि जिन पदार्थों में मेलियाबिलिटी का गुण होता है उनको चाहे जितना हम पीटें वो चटकते नहीं हैं, वो एक सीट के रूप में, पतली चादर के रूप में बदल जाते हैं। और इसका परफेक्ट एग्जाम्पल आपका सोना हो गया, चांदी हो गया, पीतल हो गया, एल्यूमिनियम हो गया। इनको चाहे आप जितना पीटिए ये क्या होंगे कि पतली चादर के रूप में बदल जाएंगे, लेकिन ये टूटते नहीं है। तो पदार्थों का ऐसा गुण जिनको हम पीटकर पतली चादर में के रूप में बदल दे दें बिना चटके, वो आपका कुटयता, आघातवर्तनीयता या मेलियाबिलिटी कहलाता है। नेक्स्ट आपका आता है फ्लेक्सिबिलिटी। फ्लेक्सिबिलिटी तो आपने नाम ही सुना होगा, फ्लेक्सिबल कितना है ये कोई भी चीज़।
तो फ्लेक्सिबिलिटी क्या होती है? यह गुण के यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी के गुण के कारण पदार्थ को बिना टूटे किसी भी चाप में यानी कि किसी भी शेप में झुकाया जा सकता है। जैसे मान लीजिए ये आपकी रॉड थी, अब ये रॉड इतनी फ्लेक्सिबल है कि आपने इसको ऐसे घुमा दिया, या इतनी फ्लेक्सिबल है आपने इसको ऐसे कर दिया, या इतनी फ्लेक्सिबल है कि आपने इसको एस की तरह मोड़ दिया। तो क्या होता है कि फ्लेक्सिबिलिटी किसी पदार्थ का वह गुण होती है जो बिना टूटे किसी भी आकार में आसानी से बदल जाती है, वो क्या कहलाती है? फ्लेक्सिबिलिटी कहलाती है। नेक्स्ट आपका आता है ductility, या इसी को हम हिंदी में तन्यता के नाम से जानते हैं। देखिए ductility क्या होती है? इस गुण के कारण पदार्थ के पतले तार खींचे जाते हैं, जैसे सोना, टिन, लोहा। यानी ductility किसी भी मटेरियल्स का ऐसा गुण होती है जिससे हम किसी भी पदार्थ के पतले तार आसानी से खींच सकते हैं। वो सभी पदार्थ हमारे डक्टाइल मटेरियल्स कहलाते हैं, जैसे सोना हो गया, चांदी हो गया, टिन हो गया, लोहा हो गया। इन सभी ये जो पदार्थ होते हैं ये डक्टाइल होते हैं। इनसे हम क्या करते हैं कि काफ़ी बारीक तार हम इसको इससे बना सकते हैं। नेक्स्ट आपका Topic आता है टेंसिटी, जिसको हम हिंदी में लघिष्णुता के नाम से जानते हैं। तो क्या होती है टेंसिटी, आइए आपको बताते हैं। देखिए तनाव में किसी पदार्थ को तोड़ने के लिए जितनी अधिकतम प्रतिबल की प्रतिबल तीव्रता उत्पन्न की जा सकती है वो आपकी टेंसिटी कहलाती है। यानी कि टेंसिटी में मतलब क्या होता है कि किसी पदार्थ को तोड़ने के लिए जितना हम अधिकतम बल लगा सकते हैं वो आपकी टेंसिटी कहलाती है। इसको कैसे समझते हैं कि जैसे मान लीजिए आपके पास ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को तोड़ने के लिए आपने उनचास न्यूटन का बल लगाया, नहीं टूटी, लेकिन जैसे ही इसी वस्तु पर आपने 50 न्यूटन का बल लगाया तो टूट गई। तो जो वस्तु नहीं टूटी थी उनचास न्यूटन की, तो ये उनचास न्यूटन क्या हो जाएगा, ये इसकी टेंसिटी हो जाएगी। वही चीज़ यहाँ पर लिखी है कि जितनी अधिकतम प्रतिबल तीव्रता उत्पन्न की जा सके वो इसकी टेंसिटी कहलाती है। अब नेक्स्ट आता है भंगुरता, जिसको हम brittleness के नाम से जानते हैं। तो brittleness क्या होता है? यह किसी भी पदार्थ का ऐसा गुण होता है जिसके कारण पदार्थ पर जैसे ही हम चोट लगाते हैं वह पदार्थ बिना मुड़े टुकड़ों टुकड़ों में टूट जाती है। तो जैसे इसका एग्जाम्पल हो गया, जो आपका कांच होता है, जो आपका कोयला होता है, वो आपका brittleness होता है। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि आखिर भंगुरता क्या होती है। भंगुरता किसी पदार्थ का ऐसा गुण होती है जिससे हम किसी पदार्थ पर चोट लगाते हैं तो वह पदार्थ टुकड़ों टुकड़ों में टूट जाता है। इसका बढ़िया सा एग्जाम्पल आप है आपका कोयला, जैसे आप कोयला को कोयला को पर चोट लगाते हैं, कोयला टुकड़ों टुकड़ों में टूट जाता है, उसी प्रकार आपका कांच भी है। अब नेक्स्ट आपका आता है hardness, यानी कि इसी को हम कठोरता के नाम से जानते हैं। क्या होती है hardness, आइए आपको बताते हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं hardness की, तो यह किसी पदार्थ का ऐसा गुण होता है जिसके कारण पदार्थ घिसे जाने, कटने व खुरचे जाने का विरोध करता है। यानी कि कोई भी पदार्थ जितना हार्ड होगा उस पे हम जो निशान है या उसको हम आसानी से काट नहीं सकते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखी है कि इस गुण के कारण पदार्थ घिसे जाने, कटने व खुरचे जाने का विरोध करता है। इसे साधारणतः ब्रिनेल परीक्षण के नाम से जानते हैं। ये आप नाम जरूर याद रखिएगा, ब्रिनेल परीक्षण। तो पदार्थों का ऐसा गुण जो खुरचे जाने, कटने और घिसे जाने का विरोध करता है वो उसकी hardness यानी कठोरता कहलाता है। नेक्स्ट आपका आता है fatigue, creep, या इसी को हम कहते हैं हिंदी में fatigue. क्या होती है fatigue, आइए आपको बताते हैं। जब हम बात करें fatigue की, तो यह पदार्थ का वह गुण होता है जिसके कारण भार के उतार चढ़ाव से बहुत समय बाद उसके आकार में पर्याप्त परिवर्तन आ जाता है, इसे हम fatigue कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है इंजन पे जो पट्टा होता है वो। अब क्या है, ये भार लगने से का क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि जब हम किसी वस्तु पर भार लगाते हैं, यानी भार लगाया उतारा लगाया उतारा, इससे क्या होता है कि बहुत समय बाद उसके आकार में परिवर्तन आ जाता है। बस वही हमारी fatigue कहलाती है। जैसे इंजन का पट्टा होता है, पहले इंजन का पट्टा टाइट होता है, लेकिन जैसे ही जैसे हम क्या करते हैं, कभी इंजन के पट्टे को उतारते हैं, फिर चढ़ाते हैं, फिर उतारते हैं, फिर चढ़ाते हैं, तो ऐसे में क्या होता है कि उस पट्टे के का जो साइज हो जाता है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो उसके आकार में परिवर्तन हुआ, यही परिवर्तन आपका fatigue कहलाता है। नेक्स्ट आपका Topic आता है creep. अब creep क्या होता है बताते हैं। creep जो है यह उच्च तापमानों पर काफ़ी समय तक भारी बलों के प्रभाव से पदार्थ के आकार में परिवर्तित आती है। देखिए अभी हमने पढ़ा था fatigue, fatigue में क्या होता है कि नॉर्मल फोर्स लगता है, लेकिन जो creep होता है उसमें जो भार लगता है वो अत्यधिक भार लगता है, जिसके कारण उसके आकार में परिवर्तन आ जाता है, तो उसे हम creep कहते हैं। और इसमें एक बात और है कि यहाँ पर जो टेम्परेचर की बात होगी, जैसे हमने fatigue में कहा था वहाँ पर किसी भी प्रकार के टेम्परेचर को कंसीडर नहीं किया गया था, लेकिन creep में क्या होगा कि जो टेम्परेचर होता है उसके कारण और भार के उतार चढ़ाव के कारण जब पदार्थ के आकार में परिवर्तन आ जाता है तो उसे हम creep कहते हैं। जैसे आपका बॉयलर हो गया, आईसी इंजन हो गया, भाप टरबाइन हो गया, इसमें क्या होता है, जैसे बॉयलर में काफ़ी उच्च तापमान होता है, उसी तरह हमारा जो आईसी इंजन होता है उसमें भी कभी जो है उच्च तापमान होता है, जो हमारा भाप टरबाइन होता है इसमें भी हमारा उच्च तापमान होता है। तो इन उच्च तापमानों के कारण जो बल लगता है उसके कारण, यानी उच्च तापमानों और लगने वाले बल के कारण यदि पदार्थ के आकार में परिवर्तन आ जाता है तो वो आपका creep कहलाता है। नेक्स्ट आपका फिलहाल अब आपका टॉपिक समाप्त हो चुका है। उम्मीद करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहाँ पर समझ में आई होंगी। हाँ, और आपका जो fatigue है इसका एक एग्जाम्पल बढ़िया सा है, जो कमर में लगाने वाला बेल्ट होता है उसको हम क्या करते हैं, बांधते हैं, फिर उतारते हैं, फिर लगाते हैं। तो उससे क्या होता है, कुछ दिन बाद वो जो आपका होल होता है वो देखिए बढ़ जाता है। वो भी एक fatigue का बेहतरीन एग्जाम्पल है। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ गई होंगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में आप हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लगा। और चैनल पर आप पहली बार आएँ तो चैनल को SCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा इसी तरह के वीडियोस के अपडेट पाने के लिए। बाकी आपके सभी के लिए काफ़ी सारी वीडियोस हैं, mechanics of solids हो गई, थर्मल इंजीनियरिंग हो गई, वर्कशॉप टेक्नोलॉजी हो गई और आपका इंजीनियरिंग मटेरियल्स हो गया। इन सभी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट बना रखी है और, और लगभग लगभग सभी सब्जेक्ट की वीडियोस आपके लिए अवेलेबल है। तो प्लेलिस्ट में जाइए, देखिए और अपने सेमेस्टर एग्जाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने सभी दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। थैंक यू आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए। आज की इस वीडियो में फिर यहीं तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।